और कहां गांव वालों ने पुलिस थाने पर हमला कर दिया, कहां गैस गोदाम में एक साथ फटे पचास सिलेंडर। यूपी में ऑक्सीजन बनाने वाली निजी कंपनियों को योगी सरकार ने क्या निर्देश दिए? कोरोना संकट का कैसे कारोबार पर असर पड़ने लगा है? राज्यों की अहम खबरें टॉप नाइन देश प्रदेश में देखिए।
यूपी के Hathras में सहपऊ थाने पर पंचायत चुनाव खत्म होने के बाद लोगों ने हमला बोल दिया। दरअसल कल शाम को हंगामा करने के कारण पुलिस ने एक ग्रामीण को हिरासत में ले लिया और अफवाह फैल गई कि युवक की पुलिस हिरासत में मौत हो गई थी। इसी से गुस्साए ग्रामीणों ने थाने में तोड़फोड़ की और पुलिसकर्मियों को पीटा। बिहार के बेतिया में एक गैस गोदाम में आग लग गई। आग लगने से पचास से ज्यादा सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया, जिसके कारण इलाके में अफरा तफरी मच गई। आग की लपटें काफी ऊंची और भयावह थीं। धुएं का गुबार कई किलोमीटर दूर तक दिखाई दे रहा था। आग की सूचना पर तुरंत मौके पर दमकल की गाड़ियां पहुंची और आग पर काबू पाने का प्रयास कर रही हैं। वाराणसी में कोरोना के बढ़ते संक्रमण का असर नाविकों की रोजी रोटी पर पड़ा है। लोगों में कोरोना का खौफ इतना है कि बेहद कम संख्या में श्रद्धालु यहां पहुंच रहे हैं। वाराणसी के गंगा घाटों पर नाव चलाने वालों का कहना है कि उनका काम थोड़ा बहुत चल रहा था, लेकिन कोरोना के कारण सब कुछ फिर से तबाह हो गया। हालांकि इनका कहना है कि अगर लॉकडाउन जरूरी है तो सरकार फैसला ले। असम के गुवाहाटी में Covid नाइन्टीन के चलते बाजार में दुकानदारों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। दुकानदारों का कहना है कि कोरोना की वजह से व्यापार पूरी तरह से चौपट हो गया है। दुकानदारों ने सरकार से लॉकडाउन का कोई दूसरा विकल्प सोचने की अपील की है। एम पी में ग्वालियर के जखवार गांव में आंगनबाड़ी केंद्र पर वैक्सीनेशन के दौरान दो शराबियों ने पहुंचकर लोगों के साथ मारपीट की और तोड़फोड़ की। साथ ही वहां मौजूद डॉक्टरों की टीम के साथ भी बदतमीजी का वीडियो सामने आया है। पुलिस ने मामला दर्ज करके युवकों को गिरफ्तार कर लिया है। कोरोना के चलते ऑक्सीजन की बढ़ी जरूरतों को देखते हुए यूपी सरकार ने कंपनियों को सख्त निर्देश दिए हैं। ऑक्सीजन उत्पादक कंपनियों को कहा गया है कि वे फिलहाल सिर्फ मेडिकल प्रयोग के लिए ही ऑक्सीजन की सप्लाई करें। साथ ही उन्हें तय रेट पर ही अस्पतालों को ऑक्सीजन की सप्लाई करनी होगी। पूरे प्रदेश में ऑक्सीजन के औद्योगिक इस्तेमाल पर रोक लगा दी गई है। जम्मू कश्मीर में कुलगाम के बाजार और आसपास के इलाकों में पुलिस और प्रशासन ने छापेमारी की और दो दुकानों को सील कर दिया। ये छापेमारी ब्लैक मार्केटिंग पर लगाम लगाने के लिए की गई। इसके अलावा छापा मारने गई टीम ने दुकानदार से कोविड नियमों को फॉलो करने की अपील की और सामान की रेट लिस्ट डिस्प्ले करने को कहा। कोरोना की गाज एक बार फिर भारत के टूरिज्म सेक्टर पर गिरनी तय हो गई है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India के तहत आने वाले देश की सभी ऐतिहासिक धरोहरों को पंद्रह मई तक के लिए बंद कर दिया गया, यानी इन स्थलों तक टूरिस्टों को जाने की अनुमति नहीं होगी। यह आदेश देश के तमाम राज्यों में मौजूद ऐतिहासिक इमारतों के लिए जारी किए गए हैं। महाराष्ट्र के नांदेड़ में गुरुवार को Coronavirus के कारण पति की मौत के बाद एक तैंतीस वर्षीय महिला ने अपने तीन साल के बच्चे के साथ झील में कूदकर आत्महत्या कर ली। आजीविका ठप होने की वजह से परिवार बहुत मुश्किल से गुजर बसर कर रहा था। घर के मुखिया की मौत का सदमा पत्नी बर्दाश्त न कर सकी।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।